Bismillahirrahmanirrahim. Today's topic of discussion is discussion of test. तो microbiology के पहले टेस्ट में चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू इंक्लूडेड थे। चैप्टर नंबर वन का नाम introduction और चैप्टर टू का नाम स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियल सेल। अब इनमें सबसे पहले डिस्कस करते हैं एमसीक्यूज़ को। तो जो पहला एमसीक्यू है, पहले एमसीक्यू में लिखा हुआ है कि what is the difference between viruses and the bacteria. तो तमाम डिफरेंस हम देख लेते हैं वायरसेस में और bacteria में, ठीक हो गया यहाँ तक। तो सबसे पहला डिफरेंस है सेल वाल का। तो वायरसेस में कोई सेल वाल नहीं होती, वायरसेस में इन्वेलप होता है, इन्वेलप लाइपोप्रोटीन से बनता है। इस एनवेलप का जो ये लिपिड वाला पोर्शन है वो होस्ट से डिराइव्ड होता है, जो प्रोटीन वाला पोर्शन है उसके अपने जीन इनकोड करते हैं, ठीक है। लेकिन bacteria के अंदर सेल वाल होती है और सेल वाल की नेचर क्या है, पेप्टिडोग्लाइकान होती है, और उसके अंदर आपको इन्वेलप वगैरह, bacteria के अंदर भी इन्वेलप होता है, लेकिन उस एनवेलप के अंदर मज़ीद तीन चीज़ें होती हैं। ग्राम पॉजिटिव के अंदर डिफरेंट चीज़ें होती है, ग्राम नेगेटिव के अंदर डिफरेंट होती है। ग्राम पॉजिटिव के अंदर जो एनवेलप का मतलब होता है cell wall plus cytoplasmic membrane या सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जबकि उसके अंदर जो ग्राम नेगेटिव, ग्राम नेगेटिव के अंदर जो सेल, इसका क्या मतलब होता है, सेल वाल, ठीक है, और उसके ऊपर भी एक आउटर लेयर होती है, आउटर मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, लाइपोपॉलीसैकेराइड्स की, लाइपोप्रोटीन की, और उसके नीचे साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन। तो इन तीनों को मिला के हम क्या कहते हैं, इन्वेलप, ठीक हो गया। ग्राम नेगेटिव के अंदर डिफरेंट और ग्राम पॉजिटिव के अंदर आप इन्वेलप का मतलब डिफरेंट डिराइव करते हैं। डायमीटर को देखते हैं, वायरसेस रिलेटिवली छोटे होते हैं as compare to bacteria. Okay, nucleic acid, viruses के अंदर या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, या तो वो डीएनए वायरस हो गया या आरएनए वायरस हो गए, दोनों चीज़ें एट ए टाइम मौजूद नहीं होती, लेकिन bacteria में दोनों चीज़ें एट ए टाइम मौजूद होती हैं। वायरसेस के पास न्यूक्लियस नहीं होता, वैसे तो इनके पास भी डिस्टिंक्ट न्यूक्लियस नहीं होता, इनका क्रोमोसोमल पैटर्न्स होते हैं, क्रोमोसोमल एग्रीगेशंस होती है, जिनको न्यूक्लियाइड बोलते हैं, ठीक है। bacteria के अंदर राइबोसोम वायरसेस के अंदर होते नहीं है, bacteria के अंदर सेवेंटी एस राइबोसोम्स होती है। सेवेंटी एस राइबोसोम मेंशन करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि bacteria प्रोकैरियोट्स है, यूकैरियोट के अंदर एटी एस का राइबोसोम मौजूद होता है। माइटोकॉन्ड्रिया किस में नहीं होते, दोनों में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होते, लेकिन यूकैरियोट्स में माइटोकॉन्ड्रिया मौजूद होते हैं। आउटर सरफेस, आउटर सरफेस, इनकी आउटर सरफेस की नेचर क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोटीन कैप्सिड होती है जो कोर को सराउंड करती है, और उसके बाहर भी लाइपोप्रोटीन इन्वेलप होती है। लाइपोप्रोटीन में लिपिड्स वाला पोर्शन होस्ट सेल से डिराइव्ड होता है, जो प्रोटीन वाला पोर्शन काइनेज, वो जो वायरस के अपने एंजाइम्स होते हैं, वायरस का जेनेटिक मेकअप होता है, वहाँ से इनकोड्स होते हैं, जबकि bacteria के अंदर आपको पेप्टिडोग्लाइकन देखने को मिलता है। वायरसेस में मोटिलिटी नहीं होती, bacteria के अंदर मोटिलिटी होती है। वायरसेस कैसे रेप्लिकेट करते हैं, वायरसेस के अंदर बाइनरी फिशन और माइटोसिस वगैरह नहीं होती, बल्कि वायरसेस के पास एक स्पेशलाइज्ड प्रॉपर्टी है। वो स्पेशलाइज्ड प्रॉपर्टी इस तरह से है कि एक वायरस हंड्रेड या थाउजेंड या लैक्स प्रोजेनी बना सकता है, इतने सारे डॉटर सेल बना सकता है, लेकिन bacteria सिर्फ बाइनरी फिशन के ज़रिए काम करता है, एक से दो, दो से चार, चार से, ठीक है, आठ, इस तरह से काम करता होता है, ठीक हो गया। तो ये सारे डिफरेंस होते हैं वायरसेस और bacteria में एक चीज़ दोनों में कॉमन है, वायरसेस और bacteria में, वो है माइटोकॉन्ड्रिया, दोनों में नहीं होते। दूसरी चीज़ न्यूक्लियस, वैसे तो डिस्टिंक्ट न्यूक्लियस bacteria के अंदर भी मौजूद नहीं होता, ठीक हो गया। अब bacteria और फंजाई को अगर कंपेयर करते हैं तो आपको कहाँ कहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलेगा। डायमीटर को अगर आप भूल जाओ तो पहला डिफरेंस देखने को मिलेगा आपको न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है। पहला किसके अंदर देखने को मिलेगा? न्यूक्लियस के अंदर। दूसरा इनके राइबोसोम के अंदर, यूकैरियोटिक, फिर इनका ऑर्गेनेलीज का माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम वगैरह, ठीक है। फिर इसके बाद सेल वॉल की डिफरेंस के जो सेल वॉल फंजाई के अंदर काइटिन का होता है जबकि इनके अंदर पेप्टिडोग्लाइकान का होता है। मोटिलिटी का डिफरेंस भी होता है, इनमें नन होता है, ठीक है, इनमें मोटिलिटी नहीं होती जिनमें इनमें मोटिलिटी मौजूद होती है, ठीक है। अब फंजाई के पास ना ही बाइनरी फिशन है, लेकिन फंजाई के पास माइटोसिस हो सकती है या बडिंग हो सकती है। जो माइटोसिस है वो मोल्ड्स में होती है और बडिंग होती है यीस्ट के अंदर। जो मोल्ड्स होते हैं ये इन्वायरमेंट के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, जो यीस्ट होते हैं हमारी बॉडी के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, और दोनों के दरमियान इंटरचेंज होना, कुछ फंजाई यीस्ट के फॉर्म में भी एग्जिस्ट करते हैं, उसके फॉर्म में भी एग्जिस्ट करते हैं, मोल्ड्स के फॉर्म में भी, तो उनको बोलते हैं थर्मली डायमॉर्फिक, ठीक हो गया। एग्जाम में सवाल आया हुआ था कि फंजाई और प्रोटो पैरासाइट में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो पहला डिफरेंस होता है सेल वॉल का। सेल वॉल का जो सेल वॉल होता है ये सिर्फ सिस्ट फॉर्म में मौजूद होता है, ठीक है। ये सेल वॉल सिर्फ होता है किसमें? सेल सिस्ट वाले में, ठीक हो गया। बाकी किसी पैरासाइट्स में सेल वॉल कवरिंग नहीं होती। पैरासाइट्स के अंदर दो फॉर्म्स होती है, एक होती है ट्रोफोजॉइट, एक होती है सिस्ट। एक मेटाबॉलिकली एक्टिव होती है, एक मेटाबॉलिकली इनएक्टिव होती है। एक ट्रांसमिशन के लिए इंपॉर्टेंट होती है, एक पैथोजेनेसिस के लिए इंपॉर्टेंट होती है। तो इन सबको हमने इसके यहाँ पे कवर करना है, ठीक हो गया। जो मेटाबॉलिकली एक्टिव वो कौन सी है मेटाबॉलिकली एक्टिव? तो जो ट्रोफोजॉइट है मेटाबॉलिकली एक्टिव होती है, ठीक है, जबकि मेटाबॉलिकली एक्टिव नहीं होती। ट्रोफोजॉइट मोटाइल होती है, इमोटाइल होता है। ट्रोफोजॉइट रिप्रोड्यूस करता है, रिप्रोड्यूस नहीं करता। इसके सेल मेम्ब्रेन फ्लेक्सिबल है, लेकिन सिस्ट के पास थिक सेल वॉल आ जाती है, ठीक है। और इसके साथ जो सिस्ट है ये ट्रांसमिशन के लिए इंपॉर्टेंट है। ट्रोफोजॉइट ये डिजीज़ की पैथोजेनेसिस के अंदर आता होता है, ठीक है, ओके, डिजीज़ को प्रोपागेट करने के लिए इंपॉर्टेंट है। मोटिलिटी देखा जाए तो मोटिलिटी ज़्यादातर सारे के सारे मोटाइल होते हैं, लेकिन ये मोटाइल नहीं होते फंजाई, इनके पास सेल वॉल नहीं होती पैरासाइट के ऊपर, ठीक है। या जो आउटर सरफेस होती है वो फ्लेक्सिबल होती है, सिवाय सिस्ट के पास, इनके पास सेल वॉल होती है, माइटोसिस होती है। लेकिन जो हेलमिन्थीस होती है ना, हेलमिन्थीस सेल होती है, जो हेलमिन्थीस के अपने वॉर्म्स है, मेटाजोआ है, ये डिवाइड करते हैं माइटोसिस से, लेकिन ओवरऑल जो ऑर्गेनिज्म होता है इसकी कॉम्प्लेक्स सेक्सुअल साइकिल होती है। तो माइटोसिस के अलावा आपको कॉम्प्लेक्स सेक्सुअल साइकिल भी देखने को मिल सकती होती है। तो ये वाला टेबल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक हो गया, ओके। तो क्या क्या डिफरेंस है? सेल वॉल का डिफरेंस आ गया, और डिफरेंस आ गया नेचर ऑफ आउटर सरफेस का, मोटिलिटी का आ गया, और मेथड ऑफ रेप्लिकेशन का आ गया, ठीक है, मेथड्स ऑफ रेप्लिकेशन का आ गया। इसके बाद हम देख लेते हैं एमसीक्यूज़ को हम सॉल्व कर रहे थे, ओके। तो एमसीक्यूज़ को हम पहले निकाल लेते हैं यहाँ से।
ओके, ये वाला टेबल भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में पहला डिस्टिंक्ट न्यूक्लियस का, दूसरा माइटोटिक डिवीजन का, क्रोमोसोम नंबर का। ये असल में बैक्टीरिया और फंजाई का ही कंपैरिजन आप समझ लो, बस फंजाई और प्रोटोस पैरासाइट इन दोनों को साथ ऐड कर दो। पैरासाइट के अंदर सेल वॉल नहीं होगी, फंजाई के अंदर सेल वॉल होगी, काइटिन से बनी हुई होगी, ठीक हो गया। तो पहला का सही जवाब क्या होगा कि वायरसेस के पास राइबोसोम नहीं होता, बैक्टीरिया के पास राइबोसोम होता है। ये वाला एमसीक्यू यहाँ से निकाला गया था, ठीक हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं कि वो कौन सा माइक्रोब है जिसके पास या तो डीएनए हो सकता है, आरएनए हो सकता है, दोनों चीज़ें मौजूद नहीं हो सकती, तो वो वायरसेस है। वायरसेस के पास ऐसी प्रॉपर्टी है, ठीक है। जबकि सिस्ट के पास सिर्फ सेल सिस्ट फॉर्म होती है, उसी के पास सेल वाल होता है, ठीक है। अब कहते हैं कि किसके पास ऐसा डीएनए होता है जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से सराउंडेड नहीं होता, तो जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से सराउंडेड नहीं होता तो वो किसकी निशानी है? अगर आप यहाँ से देखो तो वो निशानी है बैक्टीरिया की, ठीक है। वो किसकी निशानी है? बैक्टीरिया की, ओके। तो इस चैप्टर के एमसीक्यू यहाँ पर ख़त्म हो जाते हैं। आप एक एक ये भी कर सकते हो आप कि फंजाई के अंदर होते हैं एर्गोस्टेरॉल होता है, ठीक है, जबकि बैक्टीरिया के अंदर स्टीरोल्स वगैरह नहीं होते, सिवाय एक बैक्टीरिया के, उसका नाम है माइकोप्लाज्मा, सबसे छोटा बैक्टीरिया, उसी के पास स्टीरोल होता है, ठीक हो गया, स्टीरोल होता है। अब मोटिलिटी के लिए क्या क्या ऑर्गन्स होते हैं, मोटिलिटी के लिए क्या क्या होते हैं? जो प्रोटोजोआ होते हैं, प्रोटोजोआ के पास ज़्यादा वैरायटी होती है मोटिलिटी की, किसी के पास फ्लैजेला होती है, फ्लैजिलेट्स होते हैं, सिलिएट्स होते हैं, अमीबा होते हैं, ठीक है, जबकि बैक्टीरिया के पास सिर्फ और सिर्फ फ्लैजेला वाला मैकेनिज्म होता है, जबकि इनके पास फ्लैजेला, सिलिया और सूडोपोड्स, अमीबा वाला मैकेनिज्म भी होता है, ओके। अब इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर पे आ जाते हैं, structure of bacterial cell. Next हम इस चैप्टर में देख लेते हैं कि इस चैप्टर के अंदर आपने स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियल सेल है। स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियल सेल में पहला साइज शेप आ जाता है, फिर स्ट्रक्चर के अंदर सेल वाल, सेल मेम्ब्रेन आ जाएगा, ठीक है। सेल वाल के बाद यहाँ पर आ जाएगा साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है, सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म के अंदर राइबोसोम आ जाते हैं, ग्रैन्यूल्स आ जाती है, न्यूक्लियाइड्स आ जाते हैं, प्लास्मिड सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक प्लास्मिड है, ट्रांसपोजोन्स आ जाते हैं, structure outside the cell wall, capsule, flagella, pili, fimbriae, ठीक है, ग्लाइकोकैलिक्स आ जाते हैं और लास्ट में बैक्टीरियल स्पोर्स होती हैं, ओके। तो स्टार्ट करते हैं हम यहाँ से size and shape of bacteria, ठीक हो गया कि जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया का सबसे पहले शेप को देख लेते हैं। सबसे पहले इनको कोकाई, बेसिलाई और स्पायरोकीट्स के अंदर डिवाइड करते हैं। कोकाई राउंड होते हैं, बेसिलाई रॉड शेप होती है, स्पायरोकीट्स हेलिकल शेप होते हैं, कोकाई राउंड होते हैं, ठीक हो गया, स्पाइरल शेप होते हैं। अब बहुत सारे बैक्टीरिया ऐसे हैं जिनके कोकाई शेप फिक्स नहीं है, जिनकी हम कह सकते हैं कि रॉड शेप फिक्स नहीं है, तो उनको प्लियोमॉर्फिक होती है, हेट्रोजीनस शेप होती है। और जो शेप होती है, शेप को डिटरमिन करने वाला फैक्टर कौन सा होता है? पेप्टिडोग्लाइकेन होता है। पेप्टिडोग्लाइकेन के चार फंक्शंस होते हैं। पहला रिजिड सपोर्ट प्रोवाइड करना, उसकी शेप को कंट्रोल करना, उसके साथ साथ ऑस्मोटिक प्रेशर को रेजिस्ट करना, उसके अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। लेकिन यहाँ पर दो चीज़ें काम करती है, कुछ एंटीबायोटिक्स काम करती है, penicillin, cephalosporin, beta lactam antibiotic है, और इसको तोड़ने वाला एंजाइम लाइसोजाइम होता है, ठीक हो गया, लाइसोजाइम।
ये इंपॉर्टेंट एंजाइम है जो उसको डिग्रेड करता होता है, ठीक है। बाकी शेप्स को मजीद आगे डिवाइड कर देते हैं on the basis of their symmetry और अरेंजमेंट। जैसे जो कोकाई अगर पेयर में हो तो डिप्लोकोकाई बोलते हैं, अगर चेन के फॉर्म में तो स्ट्रेप्टोकोकाई बोलते हैं, अगर ये क्लस्टर्स की फॉर्म में तो उसको स्टेफिलोकोकाई बोलते हैं, ओके, स्टेफिलोकोकाई बोलते हैं, ठीक हो गया। और ये किस टाइम पे देखने को मिलता है, जब bacteria के सेल डिवीजन होती है तब इस टाइम पे देखने को मिलता है। bacteria के साइज़ को देखें तो bacteria का size zero point five, zero point two से लेकर फाइव माइक्रोमीटर तक होता है। तो सबसे छोटा bacteria, सबसे छोटा bacteria माइकोप्लाज्मा। अब इस माइकोप्लाज्मा के पास क्या क्या कुछ डिस्टिंक्टिव प्रॉपर्टीज़ है। सबसे छोटा bacteria है, ये वाइट bacteria जिसके पास स्टीरोल्स होती है, ये ग्राम स्टेनिंग नहीं लेता होता, ठीक है, नो ग्राम स्टेनिंग है, स्टीरोल्स इसमें होते हैं, ठीक हो गया। इसके पास सेल वाल भी नहीं होती, ठीक हो गया। और ये वाला bacteria एटिपिकल निमोनिया करवाता है, एटिपिकल निमोनिया इसके अलावा क्लैमिडिया और लीजियोनेला न्यूमोफिला भी करवाता होता है, ठीक हो गया। तो आपने इसके कुछ डिस्टिंक्टिव प्रॉपर्टीज़ को देख लिया। सबसे बड़ा जो वायरस होता है वो पॉक्स वायरस है। तो सबसे बड़ा वायरस होता है पॉक्स वायरस, सबसे छोटे bacteria के बराबर होता है, ठीक हो गया, सबसे छोटे bacteria के बराबर होता है। सबसे छोटा bacteria यही वाला पॉक्स वायरस। तो सबसे बड़ा जो होता है bacteria वो यीस्ट और ह्यूमन ब्लड सेल के तकरीबन आसपास होता है, सेवन माइक्रोमीटर तक आता होता है। इसके बाद नेक्स्ट है structure of bacterial cell. Structure of bacterial cell के अंदर हमने क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहला चीज़ है सेल वाल आ जाती है, cell wall, okay, cell wall आ जाती है। तो सेल वाल क्या होती है? सेल वाल सबसे आउटर मोस्ट लेयर होती है तमाम bacteria के अंदर सिवाय एक bacteria के, वो है माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा में तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही आउटर मोस्ट लेयर होती है, तो तमाम bacteria के अंदर ये आउटर मोस्ट लेयर का काम करती है। अब इस सेल वाल के अंदर क्या क्या चीज़ें होती है। अब cell wall depend depending upon ये किसके अंदर है, ग्राम पॉजिटिव के अंदर है, ग्राम नेगेटिव के अंदर है, तो आपको यहाँ डिफरेंस देखने को मिलती है। ग्राम पॉजिटिव के अंदर जो पेप्टिडोग्लाइकेन होता है, पेप्टिडोग्लाइकेन वाला काफ़ी ज़्यादा थिकर होता है, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा थिकर मल्टी लेयर्ड होता है, जबकि ग्राम नेगेटिव के अंदर क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा कम होता है, थिन लेयर होती है पेप्टिडोग्लाइकेन की, फ्यूअर लेयर्स होती है। टैकोइक एसिड, टैकोइक एसिड इसमें होता है ग्राम पॉजिटिव में, लेकिन यहाँ पे ग्राम नेगेटिव में टैकोइक एसिड नहीं होता। लेकिन जो लाइपोपोलो लाइपोपोलीसैकेराइड है जो एंडोटॉक्सिन वाला काम करती है, तो वो ग्राम नेगेटिव नहीं नहीं होते, ग्राम ग्राम पॉजिटिव में नहीं होती, ग्राम नेगेटिव के अंदर होती है। अब इनके पास एंडोटॉक्सिन वाला काम है ग्राम नेगेटिव के पास, लेकिन जो टैकोइक एसिड है ग्राम पॉजिटिव के अंदर, ये बिल्कुल वही काम करता है जो ग्राम नेगेटिव के अंदर एंडोटॉक्सिन करते हैं। और एंडोटॉक्सिन और टैकोइक एसिड क्या करवाते हैं, सेप्टिक शॉक करवाता है। सेप्टिक शॉक किस तरह से होता है, interleukin one, interleukin six, tumour necrosis factor alpha, इनकी लिबरेशन की वजह से होता है कि जैसे ही bacteria आ गया, जैसे ही टॉक्सिन रिलीज़ हुआ, जैसे ही टैकोइक एसिड रिलीज़ हुआ, तो उसकी वजह से interleukin one six tumour necrosis factor alpha produce होना शुरू हो जाती है और ये सेप्टिक शॉक करवा देती है। सेप्टिक शॉक के अंदर आपको फीवर, हाइपोटेंशन और डिससेमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोagulation देखने को मिलती है। फीवर हो गया, हाइपोटेंशन हो गया और डिससेमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोagulation हो गया, ठीक हो गया। तो ये चीज़ें देखने को मिलती हैं, ओके।
ये चीज़ें आपको देखने को मिलती है। इसके साथ साथ एक और चीज़ भी होती है कि इसके अंदर जो होती है आपको ग्राम नेगेटिव के अंदर देखने को मिलती है, ठीक है। यानी जो ग्राम पॉजिटिव है, ग्राम पॉजिटिव के जो एनवेलप होता है, जो वर्ड एनवेलप होता है, ग्राम पॉजिटिव के अंदर ये सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन को मिला के बोलते हैं, लेकिन ग्राम नेगेटिव के अंदर एक और लेयर भी आ जाएगी जो आउटर मेम्ब्रेन होगी, इन तीनों को मिला के एनवेलप बोलेंगे। अब इस आउटर मेम्ब्रेन के अंदर क्या होगा, पोरिन्स होते हैं। ये पोरिन्स, ये वो चैनल्स होते हैं, छोटे छोटे सुराख होते हैं जो बाहर से मालिक्यूल को अंदर आने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये ड्रग्स को रास्ता प्रोवाइड करती है, जिस तरह पेनिसिलिन होती है वो नहीं पोरिन से तो पास करती है, ठीक है, पोरिन होती है। कुछ पोरिन्स ग्राम पॉजिटिव के अंदर भी होते हैं लेकिन वो सेल वाल के अंदर होते हैं, जबकि पोरिन्स ग्राम नेगेटिव के अंदर ये कहाँ पे होते हैं, आउटर मेम्ब्रेन के अंदर होते हैं। किसके अंदर होते हैं, आउटर मेम्ब्रेन के अंदर होते हैं, ठीक हो गया। तो ये आपने ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव के अंदर आपने देख लेना है। तो जो आउटर लेयर होती है, जो आउटर लेयर के अंदर आपको तीन चीज़ें देखने को मिलती है, किसकी, ग्राम नेगेटिव की आउटर मेम्ब्रेनस लेयर। पहली चीज़ लाइपोपॉलीसैकेराइड होता है, दूसरी चीज़ लाइपोप्रोटीन होती है और तीसरी चीज़ होती है फॉस्फोलिपिड है, ठीक है, फॉस्फोलिपिड होता है। तो ये तीन चीज़ें देखने को मिलती है ग्राम नेगेटिव की आउटर मेम्ब्रेन में। और इसी आउटर मेम्ब्रेन को, सेल वाल को और साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन को मिला के हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, एनवेलप बोलते हैं। कहते हैं कि जो आउटर मेम्ब्रेन लेयर और साइटोप्लाज्मिक लेयर, इन दोनों के दरमियान में क्या होती है, एक स्पेस होती है जिसको बोलते हैं पेरीप्लाज्मिक स्पेस। अगर आप यहाँ से देखो कि आपको ये पेप्टिडोग्लाइकन नज़र आ रहा है, इसको आप छोड़ दो, ये आउटर मेम्ब्रेन है और ये इनर साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है, इसके दरमियान जो स्पेस नज़र आ रही है उसको क्या बोलते हैं, पेरीप्लाज्मिक स्पेस, ठीक है। जो पेरीप्लाज्मिक स्पेस ये ग्राम नेगेटिव के अंदर होती है, ग्राम पॉजिटिव के अंदर नहीं होती। और ये पेरीप्लाज्मिक स्पेस के अंदर ही एंजाइम पड़ा हुआ होता है बीटा लैक्टेमेस, और ये वो एंजाइम है जो कि किसको तोड़ता है, वो तोड़ता होता है किसको, पेनिसिलिन्स को, सेफलोस्पोरिन्स को, बीटा लैक्टेम एंटीबायोटिक्स को तोड़ना फोड़ना का काम करता होता है। अब एक और बैक्टीरिया भी आ जाता है, एसिड फास्ट बैक्टीरिया। अभी तो हमने gram positive bacteria, gram negative bacteria के सेल वाल को देख लिया कि ग्राम पॉजिटिव के अंदर पेप्टिडोग्लाइकेन मल्टी लेयर्ड क्या होती है, काफ़ी थिकड़ होती है, टेकोइक एसिड होता है, लाइपोपॉलीसैकेराइड एंडोटॉक्सिन नहीं होते। अब इसके अलावा अगर हम ए एफ बी को देखते हैं, एसिड फास्ट बेसिलाई, तो उसके अंदर दो बैक्टीरिया आते हैं, माइ माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस आते हैं और नोकार्डिया एस्टेरॉइड्स होते हैं। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस और नोकार्डिया एस्टेरॉइड्स होते हैं। नोकार्डिया एस्टेरॉइड्स फिलामेंटस के अंदर आते हैं, फिलामेंटस के अंदर एक और आ जाता है एक्टिनोमाइसिस इसराइली, ठीक है। अब ये दोनों एसिड फास्ट बेसिलाई है, एसिड फास्ट बेसिलाई है। अब इसका मतलब क्या होता है, फास्ट का मतलब है किसी चीज़ को छोड़ देना। तो जब हम इनका डी कलर जो हम करते हैं, ठीक है, जब हम इनकी स्टेनिंग करते हैं तो स्टेनिंग में जब हम एसिडिक स्टेन डालते हैं, जो एसिडिक होती है वो डीकलराइजिंग एजेंट होता है, डीकलराइजिंग एजेंट होता है। तो ये एसिड वाली स्टेन को कैप्चर ही नहीं कर पाते, ठीक है, कैप्चर ही नहीं कर पाते। जो एसिड अल्कोहल होता है ना उसको रिटेन नहीं कर पाते, उसको कैप्चर नहीं कर पाते। That is why they are called acid fast, कि एसिड को उन्होंने छोड़ दिया, जिस तरह रोज़ों में हम खाना खाना को छोड़ देते हैं, ठीक है। अब ये ऐसा क्यों होता है? ऐसा इस वजह से होता है कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के अंदर माइकोलिक एसिड काफ़ी ज़्यादा होता है। माइकोलिक एसिड क्या होता है?
Very long chain fatty acid है, ठीक हो गया। नोकार्डिया स्टेरॉइड इसके पास भी क्या है, इसके पास भी वाली प्रॉपर्टी है, वीकली एसिड बेस्ड है। अब वीकली का क्या मतलब है कि अगर हम वीकर सोल्यूशन यूज़ करेंगे डिकलराइज करने के लिए तब तो ये एसिडिक डाई को नहीं पकड़ेगा, लेकिन अगर हमने स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन यूज़ कर लिया तो ये बेचारा डिकलराइज हो जाएगा, ठीक हो गया। वीक सोल्यूशन से डिकलराइज नहीं होगा, लेकिन अगर आप स्ट्रेंथ बढ़ा दोगे तो फिर वो सोल्यूशन से डिकलराइज हो जाएगा, ठीक हो गया, ओके। तो अब सेल वाल के अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं? सेल वाल के अंदर आपने तीन कंपोनेंट्स को पढ़ना है, ठीक है। सेल वाल के अंदर एक होता है पेप्टिडोग्लाइकान होता है, पेप्टिडोग्लाइकान, और क्या होगा, टैकोइक एसिड होता है और लाइपोपॉलीसैकेराइड होता है। पेप्टिडोग्लाइकेन ज़्यादा अच्छी होती है ग्राम पॉजिटिव के अंदर, टैकोइक एसिड भी ग्राम पॉजिटिव के अंदर और लाइपोपॉलीसैकेराइड होता है किसके अंदर, ग्राम नेगेटिव के अंदर। तो सेल वाल के अंदर आपने मजीद तीन चीज़ें पढ़नी है। पहली चीज़ है पेप्टिडोग्लाइकान, दूसरी चीज़ आपने पढ़नी है, आपने पढ़नी है दूसरी चीज़ टेकोइक एसिड है, तीसरी चीज़ आपने पढ़नी है, आ, तीसरी चीज़ एक नंबर को सेट कर लूँ मैं, ओके। जो तीसरी चीज़ आपने पढ़नी है वो है लाइपोपॉलीसैकेराइड या एंडोटॉक्सिन पढ़ना है। तो पहला पेप्टिडोग्लाइकेन, तो पेप्टिडोग्लाइकेन होता क्या है? पेप्टिडोग्लाइकेन एक एक मैक्रोमोलिक्यूल है, ठीक है, मैक्रोमोलिक्यूल है। पेप्टिडोग्लाइकेन पेप्टाइड्स, पेप्टाइड को जोड़ने वाला काम, यानी जो पेप्टाइड्स है वो ग्लाइकान को जोड़ रहे हैं, ठीक है, ग्लाइकान्स को जोड़ रहे हैं, ठीक हो गया। तो पेप्टिडोग्लाइकेन होता क्या है? Glycan chains interlinked with peptide, ठीक है, ग्लाइकान चेन्स होती है, पॉलीसैकेराइड चेन्स होती है, जिनको जोड़ने वाला काम पेप्टाइड्स कर रहे होते हैं, ठीक है। अब इसके दूसरा नाम क्या है पेप्टिडोग्लाइकन का? इसको म्यूरिन भी बोलते हैं या इसको म्यूकोपेप्टाइड भी बोलते हैं, म्यूकोपेप्टाइड भी बोलते हैं इसको, ठीक हो गया, म्यूकोपेप्टाइड भी बोल देते होते हैं। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टेट्रापेप्टाइड मॉलिक्यूल होता है। टेट्रापेप्टाइड ये वो है जो क्रॉस लिंक प्रोवाइड करता है, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, ठीक हो गया। यानी आपको एक पूरी की पूरी कार्बोहाइड्रेट चेन देखने को मिलती है। इस कार्बोहाइड्रेट चेन के अंदर आपको अल्टरनेटिंग एन-एसिटाइल म्यूरामिक एसिड देखने को मिल सकता है और इसके साथ एन-एसिटाइल ग्लूकोसामीन देखने को मिल सकता है, ठीक हो गया। N acetyl glucosamine, I think N acetyl glucosamine को इस तरह से लिखते हैं, G L C N A C, I think इस तरह से लिखते हैं, एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन। अब इन दोनों को क्रॉस लिंक करने वाला टेट्रापेप्टाइड होता है। इस टेट्रापेप्टाइड के अंदर दो अमाइनो एसिड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। पहला होता है di amino di amino pimelic acid है, डाई अमाइनो पिमेलिक एसिड है, जो कि बैक्टीरियल सेल वाल के लिए स्पेसिफिक होता है। और दूसरा होता है एलेनिन होता है, ठीक है, एलानिन होता है, ये क्रॉस लिंक प्रोवाइड करता होता है। और ये एलानिन क्या करता होता है, पेनिसिलिन के एक्शन के अंदर भी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। कुछ पेनिसिलिन इसी जगह पे जाके बाइंड करती होती है और ट्रांसपेप्टिडेशन स्टेप को ब्लॉक कर देती है, ठीक है। इसी ट्रांसपेप्टिडेशन का पर्पज़ होता है क्रॉस लिंकिंग प्रोवाइड करना, और ट्रांसपेप्टिडेशन को कैटालाइज करने वाला एंजाइम होता है ट्रांसपेप्टिडेज। और ट्रांसपेप्टिडेज कुछ नहीं है, बस पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन है, जहाँ पे पेनिसिलिन ने जाके बाइंड करना होता है, ठीक हो गया, पेनिसिलिन ने जाके बाइंड करना होता है। अब जो क्रॉस लिंक्स होते हैं, जो किसने, जो कौन बना रहा था, एलानिन बना रहा था। अब ये क्रॉस लिंक स्टेफाइलोकोकस ऑरियस के अंदर क्या होते हैं, पांच होते हैं, ठीक है, पांच होते हैं, ठीक है, स्पेसिफिक होते हैं हर स्पीशीज़ के लिए, ठीक हो गया। पेप्टिडोग्लाइकन के फंक्शन क्या है? पेप्टिडोग्लाइकन के चार फंक्शंस होते हैं। पहला क्या है कि रिजिड सपोर्ट प्रोवाइड करना, दूसरा फंक्शन होता है ऑस्मोटिक प्रेशर को रेजिस्ट करना। तीसरा फंक्शन होता है कि एंटीबायोटिक का टारगेट होता है पेनिसिलिन और सेफलोस्पोरिन होता है। और तीसरा चौथा फंक्शन होता है कि जो हमारा इनेट के अंदर लाइसोजाइम आता है टीयर्स के अंदर, सिक्रेशन के अंदर, ये उसको तोड़ फोड़ देता है, ठीक है। अब दूसरी चीज़ है लाइपोपॉलीसैकेराइड। लाइपोपॉलीसैकेराइड जिसको आप एंडोटॉक्सिन भी बोलते हैं, लाइपोपॉलीसैकेराइड को आप एंडोटॉक्सिन भी बोलते हैं। तो एंडोटॉक्सिन होता है क्या? एंडोटॉक्सिन हमारी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के आउटर मेम्ब्रेन के ऊपर पड़ा हुआ होता है। इसी ग्राम एंडोटॉक्सिन की वजह से आपको सेप्टिक शॉक देखने को मिल सकता है, fever, hypotension, disseminated intravascular coagulation. Why it is called endotoxin? क्योंकि ये बैक्टीरियल सेल इन्वेलप का कंपोनेंट होता है, इंटेग्रल पार्ट होता है, इंटेग्रल पार्ट, ठीक हो गया। जबकि एक्सोटॉक्सिन कंपोनेंट्स नहीं होते बल्कि ये सिक्रेट होते हैं। ये क्या होते हैं? सिक्रेट होते हैं, ठीक हो गया। अब आगे देख लेते हैं एंडोटॉक्सिन। एंडोटॉक्सिन के अंदर आपको लाइपोपॉलीसैकेराइड के मजीद तीन पार्ट्स होते हैं, ठीक है। इसका फॉस्फोलिपिड होता है जिसको लिपिड ए मालिक्यूल बोलते हैं। इसी लिपिड ए मालिक्यूल की टॉक्सिटी होती है, यही सेप्टिक शॉक करवाता है। उसका एक अलावा कोर होता है, कोर, वो कोर मुश्तमिल होता है पॉलीसैकेराइड ऑफ फाइव शुगर, पाँच शुगर्स होती है, ठीक हो गया। और पांच शुगर्स लिपिड ए से जुड़ी हुई होती है वाया डीऑक्सी ऑक्टोलेनेट, डीऑक्सी ऑक्टोलेनेट, ओके, कीटो डीऑक्सी ऑक्टोलेनेट, ओके, के डी ओ से जुड़ी हुई होती है। उसके अलावा outer poly, outer, outer polysaccharide, तो आउटर पॉलीसैकेराइड, आउटर पॉलीसैकेराइड के अंदर आपको 25 रिपीटिंग यूनिट्स देखने को मिल सकते हैं, तीन से लेकर पाँच शुगर के, तीन से लेकर पाँच शुगर के रिपीटिंग यूनिट्स देखने को मिल सकते हैं। और ये ओ एंटीजन क्या होता है? ओ एंटीजन सीरोलॉजिकल टेस्ट के लिए इंपॉर्टेंट होता है, बैक्टीरिया की आइडेंटिफिकेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है। जिस तरह नाइजेरिया के अंदर जो होते हैं, नाइजेरिया मेनिनजाइटिस की रिलेटिवली कम सीरोटाइप्स होते हैं, लेकिन नाइजेरिया गोनोरिया के काफ़ी सारे होते हैं, इसी की वजह से होता होते हैं। इसके बाद लास्ट है टैकोइक एसिड। टैकोइक एसिड होता है कि टैकोइक एसिड आपको ग्राम पॉजिटिव के अंदर ही देखने को मिलता है, ग्राम नेगेटिव के अंदर नहीं होता, ठीक है, ग्राम नेगेटिव के अंदर नहीं होता। तो ये ग्लिसरॉल फॉस्फेट हो, हो सकता है या फिर ये राइबोटोल फॉस्फेट का भी पॉलीमर हो सकता होता है, ठीक है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि किसी लिपिड के साथ जुड़ा हुआ होता है तो उसे लाइपोटैकोइक एसिड बोलती है। तो उसकी मेडिकल इंपॉर्टेंस ये है कि बिल्कुल वही काम करवाता है जो हमारी बॉडी के अंदर एंडोटॉक्सिन करवाते थे ग्राम नेगेटिव के। इसके अलावा जो टैकोइक एसिड होती है अटैचमेंट वगैरह भी प्रोवाइड करते होते हैं। अब नेक्स्ट है cytoplasmic membrane. Cytoplasmic membrane cell membrane या उसको सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं, साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन बोलते हैं। तो ये फॉस्फोलिपिड बाइलेयर की मुश्तमिल होती है, इसमें स्टीरोल्स नहीं होते। माइकोप्लाज्मा में आपको स्टीरोल्स देखने को मिलते हैं। चार फंक्शंस होती है सेल मेम्ब्रेन के। कौन कौन से चार फंक्शंस होते हैं? पहला फंक्शन होता है एक्टिव ट्रांसपोर्ट ऑफ मालिक्यूल की, मालिक्यूल की एक्टिव ट्रांसपोर्ट करना, ठीक हो गया। दूसरा मालिक्यूल, दूसरा फंक्शन होता है एनर्जी की प्रोडक्शन करना। तीसरा फंक्शन होता है synthesis of precursor of cell wall, ठीक है, synthesis of precursor of cell wall, cell wall के जो प्रीकर्सर्स हैं उनको बनाना, ठीक हो गया। सेल वाल का प्रीकर्सर कौन सा होता है कि जो पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन्स होती है, ये असल में एंजाइम ट्रांसपेप्टिडेज एंजाइम यही तो होते हैं, यहीं पर लगे हुए होते हैं। और लास्ट होता है secretion of enzymes and toxins, जो एक्सोटॉक्सिन्स होते हैं उनकी सिक्रेशन यही करता होता है, ठीक हो गया। अब राइबोसोम है, राइबोसोम के अंदर कोई खास बात नहीं है, सेवेंटी एस राइबोसोम का होता है, फिफ्टी और थर्टी का होता है, फिफ्टी और थर्टी का राइबोसोम होता है, ठीक हो गया, इसमें कोई ख़ास बात नहीं है। लेकिन ग्रैन्यूल्स के अंदर कुछ ख़ास बात है, ठीक है। कहते हैं जो मेटाक्रोमैटिक ग्रैन्यूल्स होते हैं, जो अपना कलर चेंज कर लेते होते हैं, ठीक है, मेटाक्रोमैटिक ग्रैन्यूल्स, ठीक हो गया, कि ये क्या कर लेते हैं, नॉर्मली दूसरे बैक्टीरिया के अंदर जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो ब्लू कलर लेते हैं, लेकिन कोर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया के अंदर ये ग्रैन्यूल्स रेड ले जाते हैं, that is why this is called metachromatic, और ये कोर्नी बैक्टीरिया के अंदर देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। और ये असल में होता है कि असल में एक हाई एनर्जी स्टोरेज कंपाउंड होता है वॉल्यूटिन, ये उसी की वजह से तो होते हैं, ठीक है, वॉल्यूटिन यही स्टोर होता है और यही ग्रैन्यूल्स बनाता होता है, ठीक हो गया। अब इसके बाद देख लेते हैं न्यूक्लियाइड को देख लेते हैं, जो उनका जहाँ पर उनका न्यूक्लियस होता है, तो जो न्यूक्लियस होता है बैक्टीरिया का वो होता है सिंगल होता है, सिंगल सर्कुलर डीएनए मॉलिक्यूल होता है, ठीक हो गया, सिंगल सर्कुलर डीएनए मॉलिक्यूल। लेकिन विब्रियो के अंदर आपको दो मॉलिक्यूल देखने को मिल सकते हैं, दो, ठीक है, दो सर्कुलर क्रोमोसोम। नॉर्मली एक क्रोमोसोम होता है इस तरह वाला क्रोमोसोम, लेकिन विब्रियो कॉलेरा के अंदर आपको दो क्रोमोसोम देखने को मिल सकते होते हैं, ठीक हो गया। और इसके अलावा बोरेलिया बर्गडोरफेरी इसके अंदर लीनियर होगा। सॉरी फॉर इंटरप्शन। अच्छा, हम बात कर रहे थे कि नॉर्मली बैक्टीरिया के अंदर सिंगल सर्कुलर होता है, लेकिन विब्रियो के अंदर डबल होता है और लीनियर होता है बोरेलिया बर्गडोरफेरी के अंदर, ठीक हो गया। बोरेलिया को किस तरह से याद रखना है आपने, टी बी एस से याद रखना है, ट्रिपोनिमा, बोरेलिया और <coughs> लेप्टोस्पाइरा, ओके, लेप्टोस्पाइरा। अब न्यूक्लियाइड के अंदर आपको कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती, तो इसी तरह बैक्टीरिया के अंदर कोई न्यूक्लियोलस नहीं होता, कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती, कोई माइटोटिक स्पिंडल नहीं होता, कोई हिस्टोन्स नहीं होता, तो ये प्रोकैरियोटिक न्यूक्लियस, ठीक हो गया, ओके, ठीक हो गया। तो इसका मतलब इसको आप यूकैरियोट्स से आसानी से डिफरेंशिएट कर सकते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से। एक और बात ये भी होती है कि यहाँ पे आपको इंट्रॉन्स नहीं देखने को मिलते, ठीक है, सिर्फ एक्सॉन्स होते हैं, ओके, एक्सॉन्स होते हैं और एक्सॉन्स एक्सप्रेसिंग वाला एरियाज होते हैं। इंट्रॉन्स की वजह से आपको अल्टरनेटिव सप्लाइसिंग देखने को मिलती है और इसी अल्टरनेटिव सप्लाइसिंग की वजह से आपको डिफरेंट प्रोटीन्स की एक्सप्रेशन देखने को मिल सकती है, ओके। तो हम जल्दी से एमसीक्यूज़ की तरफ आ जाते हैं। तो एमसीक्यू अगला क्या था कि जो बैक्टीरिया की अटैचमेंट प्रोवाइड करना म्यूकोजल मेम्ब्रेन में, तो वो कौन होता है, वो हमारे पिलाई होती है, ठीक हो गया, पिलाई अटैचमेंट प्रोवाइड करते हैं, ठीक हो गया। 95% अल्कोहल या एसीटोन प्रोवाइड किया, तो उसका मेन फंक्शन क्या होता है ग्राम स्टेनिंग के अंदर, तो उसका मेन फंक्शन होता है कि उसकी आउटर सेल मेम्ब्रेन को डिसरप्ट कर देना, ठीक है, ताकि पर्पल डाई बैक्टीरिया को लीव कर सके, ठीक हो गया। तो ये है हमारा ग्राम स्टेनिंग वाला प्रोसीजर के अंदर, ये ग्राम स्टेनिंग वाला वैसे प्रैक्टिकल वाला है, ओके। इसके बाद नेक्स्ट है, हम देख लेते हैं कि एक एक पूरी स्टेटमेंट लिखी हुई है कि in the process of studying how bacteria can disease can cause disease it was found that a rare mutant of pathogenic strain fail to form a capsule, ठीक है, कैप्सूल नहीं बना, तो कैप्सूल के ना होने की वजह से उसके ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा, तो उसकी फैगोसाइटिक पावर ख़त्म हो जाएगी, ठीक है, कैप्सूल एंटी फैगोसाइटिक होता है, okay, sorry non pathogenicity provide करता है क्योंकि ये फैगोसाइटोसिस को मिनिमाइज करता है, एंटी फैगोसाइटिक है और पैथोजेनिसिटी को बढ़ाता होता है। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस सही तरह स्टेन नहीं लेते ग्राम स्टेनिंग, इसकी वजह क्या, माइकोलिक एसिड बहुत ज़्यादा होता है, too much lipid in cell wall.
ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है कि कौन सा बैक्टीरियल कंपोनेंट में एंटीजेनिक वेरिएशन होती है, तो वो होती है कैप्सूल के अंदर। नंबर सिक्स के एंटीबायो जो बीटा लैक्टेमेस होती है पेरीप्लाज्मिक स्पेस के अंदर होते हैं। सेवन्थ में आपको नेक्स्ट आपको क्या देखने को मिलेगा, ग्राम पॉजिटिव के अंदर थिक पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर्स होती है, ठीक हो गया। नेक्स्ट है कि जो अटैचमेंट कौन प्रोवाइड करते हैं इंट्रावीनस कैथीटर की तरफ, तो वो ग्लाइकोकैलिक्स होते हैं, ठीक है। लाइसोजाइम, लाइसोजाइम क्या है, लाइसोजाइम पेप्टिडोग्लाइकेन को डिस्ट्रॉय करता है। और लास्ट है कि बैक्टीरियल स्पोर्स हैं, तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, तो करेक्ट स्टेटमेंट ये है कि मेटाबॉलिकली इनएक्टिव होते हैं, लेकिन कई सालों तक इनएक्टिव फॉर्म के अंदर ज़िंदा रह सकते हैं, ठीक है, ज़िंदा रह सकते होते हैं, ओके। ये प्लास्मिड्स के कुछ प्लास्मिड्स के बारे में पढ़ लेते हैं। प्लास्मिड्स कुछ ट्रांसमिसिबल होते हैं, नॉन ट्रांसमिसिबल होते हैं, कौन कौन से जीन्स होते हैं, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन होते हैं, एक्सोटॉक्सिन्स होते हैं, पिलाई वाले जीन्स होते हैं, हैवी मेटल्स के अगेंस्ट जीन्स होते हैं। ये वाली चीज़ आपने नोट करनी है। अल्ट्रा वायलेट हो गया और बैक्टीरियोसिन्स हो गया, ठीक है। बैक्टीरियोसिन्स कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, कॉलिसिन्स हैं, ठीक है। ई कोलाई कॉलिसिन्स प्रोड्यूस करता है, पायोसिन्स प्रोड्यूस करता है, सूडोमोनास है, याद करना आसान है, पी से सूडोमोनास, पी से पायोसिन, कोलाई कॉलिसिन, ठीक हो गया। ट्रांसपोसोन्स ये भी प्रोवाइड करते हैं एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस मैकेनिज्म, इसको कॉन्जुगेशन के अंदर डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक हो गया। बाकी हम इंशाअल्लाह ताला बाकी सारा कुछ कवर हो गया है। वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो गई है। ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव के अंदर आपको एक्स्ट्रा डिफरेंस चाहिए सेल वाल के अलावा, तो आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। तो पहला तो लेयर्स का बताया हुआ, लिपिड कंटेंट ग्राम पॉजिटिव के अंदर कम होता है, एंडोटॉक्सिन नहीं होता, पेरीप्लाज्मिक स्पेस भी नहीं होती, पोरिन चैनल्स भी नहीं होते, या होते हैं तो सेल वाल के अंदर लोकलाइज होते हैं, और ये लाइसोजाइम और पेनिसिलिन अटैक से ज़्यादा वल्नरेबल होता है, कम नहीं बल्कि ज़्यादा ससेप्टेबल होता है, ठीक हो गया। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना, और प्लीज़ कोई भी क्यूरीज हो तो कमेंट सेक्शन आपके लिए ही है। Thanks for watching this video. अल्लाह हाफिज़।